बायोलॉजी एक्स चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं S.K.SINGH और आज आपको एक नया टॉपिक जो ट्वेल्थ के में है, चैप्टर फोर में रिप्रोडक्टिव हेल्थ, जिसको हम लोग देख रहे हैं। आज पांचवा जो पांचवा वॉल्यूम के रूप में हम लोग देखेंगे कि पांचवा लेक्चर में आपको क्या पढ़ना है। पांचवा लेक्चर में आपको पढ़ना है A R T. A R T, A R T का मतलब होता है असिस्टेड, असिस्टेड, आर का मतलब होता है रिप्रोडक्टिव, रिप्रोडक्टिव असिस्टेड मतलब अपनाए जाने वाला, रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी के नाम से इसको जाना जाता है, इसलिए इसका नाम ए आर टी रखा गया है। यह इनफर्टिलिटी, इनफर्टिलिटी का मतलब होता है बांझपन। ये बांझपन जैसी समस्या को जो मेल और फीमेल बांझ होते हैं, जो अपने बच्चे को जन्म देने में सक्षम नहीं होते हैं, उन मेल और फीमेल के लिए यह टेक्निक अपनाया गया है। यह टेक्निक बहुत कारगर टेक्निक है, क्योंकि आ, पहले क्या होता था कि मेडिकल जो है इतना विकसित नहीं था, लेकिन बाद के समय में जब मेडिकल विकसित हुआ तो जो माँ बाप अगर बच्चे को जन्म देने में सक्षम नहीं है तो ऐसे कंडीशन में यह चीज़ किया जाता था। इनफर्टिलिटी का मतलब होता है कि इनफर्टिलिटी का मतलब है कि वैसे मेल और फीमेल जो बच्चे को जन्म देने में असक्षम है उसको इनफर्टिलिटी बोलते हैं। फर्टिलिटी, इनफर्टिलिटी केवल फीमेल नहीं हो सकती है, मेल भी हो सकता है, इसलिए अधिकतर मेल भी, मेल ही होता है। तो इनफर्टिलिटी के लिए फीमेल भी रिस्पॉन्सिबल है, साथ ही साथ मेल भी रिस्पॉन्सिबल है। इनफर्टिलिटी को अपने समाज में बांझ के नाम से जाता है, लेकिन ये बांझ जो है या फीमेल, किसी फीमेल को बांझ कहना ये उचित नहीं कहा जा सकता, क्योंकि केवल फीमेल बांझ नहीं हो सकती और महिलाओं के प्रति जो बांझपन का जो धारणा है ये गलत धारणा है, इसको ठीक करने की ज़रूरत है। तो इनफर्टिलिटी होता है कि मैक्सिमम दो साल तक अगर किसी मेल, मेल या फीमेल के बीच में संबंध बनने के बावजूद भी बच्चे का जन्म नहीं होता है तो ऐसे कपल को इनफर्टाइल के नाम से जानते हैं। मतलब inability, inability to conceive, to conceive, inability to conceive even after, even after sexually, sexually cohabitation, cohabitation of two years, मतलब दो साल तक मेल और फीमेल के आपसी सहयोग के बावजूद भी मेल अगर बच्चे का निर्माण नहीं होता है तो उसको इनफर्टिलिटी के नाम से जानते हैं। खास करके कपल्स के लिए यह क्लास बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और जीवन में यही क्लास आपको जो है इम्पोर्टेंट होगा जीवन के दृष्टि से। तो फर्टिलिटी का जो है, फर्टिलिटी, फर्टिलिटी का जो काउजेज है, कारण है, ये का क्या हो सकता है फर्टिलिटी का कारण? ये फर्टिलिटी का कारण मेल के अंदर भी होता है और फीमेल के अंदर भी इनफर्टिलिटी के कारण होती है कि फीमेल इनफर्टाइल काहे है। तो इन, इन मेल के अंदर जो होता है, सबसे पहला चीज़ होता है कि मैच्योर एज, मेच्योर एज में अगर अधिक उम्र में शादी विवाह किया जाएगा तो ऐसे कंडीशन में गर्भधारण करने मतलब मेल के अंदर स्पर्म काउंट की संख्या कम हो जाएगा। ये मेच्योर एज की समस्या फीमेल के अंदर भी देखने को मिलती है, तो मेच्योर एज दोनों के लिए कारगर होता है। दूसरा होता है कि एक चीज़ होता है जिसमें क्या होता है कि no sperm formation, no sperm, no sperm formation, no sperm formation का मतलब होता है कि ओजोस्पर्मिया, ओजोस्पर्मिया, ये ओजोस्पर्मिया एक टेक्निक होता है जिसके माध्यम से स्पर्म का फॉर्मेशन नहीं होता, एक तरह का डिजीज कह सकते हैं। एक होता है ओलिगोस्पर्मिया, ओलिगोस्पर्मिया। ये ओलिगोस्पर्मिया क्या है कि अगर less sperm production, less sperm production अगर होता है तो इससे जो टेक्निक, इससे जो डिजीज होता है उसका नाम है ओलिगोस्पर्मिया। हम जानते हैं कि हेल्दी, हेल्दी जो मेल होते हैं उसके अंदर एक बार में 200 से 300 मिलियन स्पर्म का प्रोडक्शन होता है, लेकिन अगर इसकी मात्रा अगर कम होगी तो ऐसे कंडीशन में रास्ते में जो है फीमेल के यूटेरस में जाते वक्त ही ये डिस्ट्रॉय हो जाएगा। इसलिए हेल्दी जो है होना ज़रूरी होता है। हेल्दी जो है कारण 200 से 300 मिलियन, मिलियन स्पर्म का मात्रा का रहना ज़रूरी होता है। दूसरे इसके बाद आता है मेच्योर एज। मेच्योर एज जो होता है ये फीमेल के लिए भी एक सबसे बड़ा समस्या होता है। साथ ही साथ पीसीओएस, पीसीओएस क्या होता है? पीसीओएस का मतलब हो गया पॉलीसिस्टो ओवेरियन सिंड्रोम, एक तरह का डिजीज है। पॉली, पॉलीसिस्ट्रियो, पॉली कह सकते हैं इसको, पॉलीसिस्ट्रियो ओवेरियन सिंड्रोम के नाम से इसको जाना जाता है। तो ये भी एक कारण बनता है कहीं ना कहीं से जो है फीमेल के बांझपन का। इसके अलावा पीआईडी, पीआईडी का मतलब हो गया पेल्विक इन्फ्लामेशन डिजीज। तो ये भी जो है कहीं ना कहीं से फीमेल में इनफर्टिलिटी का कारण जो है बांझपन का कारण हो सकता है। अब इसके लिए कुछ टेक्निक है जो है, इसके अलावा एक और चीज़ होता है इरेक्टाइल डिसफंक्शन। इरेक्टाइल डिसफंक्शन, कोई ऑर्गन या कोई जो है हार्मोन का जो है फंक्शनली काम नहीं करना, वो भी एक तरह से कारण बन सकता है इन चीज़ों के लिए। तो अगला चीज़ हम लोग देखते हैं कि इसके लिए कौन-कौन टेक्निक अपनाया जाता है। एआरटी के अंतर्गत जो अपनाई जाने वाली टेक्निक है वो कौन-कौन सी टेक्निक है उसको देखते हैं। एआरटी के अंतर्गत अपनाने जाने वाली टेक्निक है आईवीएफ। आईवीएफ को बोलते हैं इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। विट्रो का मतलब होता है ट्यूब। जब फर्टिलाइजेशन का काम, फर्टिलाइजेशन का मतलब होता है मिलना, फ्यूजन, तो मेल गैमिट और फ्यूजन फ्यूजन फीमेल गैमिट का फ्यूजन अगर ट्यूब के अंदर होगा तो यह इन विट्रो फर्टिलाइजेशन कहलाता है। आज के समय में यह टेक्निक बहुत ही ज़्यादा कारगर है। यह मेल और फीमेल जो बांझपन के शिकार हैं, ऐसे कंडीशन में मेल और फीमेल से यह प्रोसेस को कराया जाता है। इस टेक्निक के लिए क्या है, तो सबसे पहले एक लिक्विड है, हम लोग जो है स्पर्म जो है वह ले लेते हैं, जो कि मेल से। अगर मेल का स्पर्म काउंट कम है, मेल का स्पर्म काउंट कम है, तो ऐसे कंडीशन में डोनर से हम लोग जो है स्पर्म बैंक से, स्पर्म बैंक से हम लोग जो है सीमेन लेते हैं और सीमेन को नाइट्रोजनस, नाइट्रोजिनस जो है लिक्विड में उसको ढक के रखते हैं ताकि ये ख़राब नहीं हो, और इस सीमेन को बाद में फीमेल के बॉडी के अंदर ट्रांसमिट करते हैं। तो एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा तरीका है कि अगर फीमेल अगर जो है बांझ हो तो ऐसे कंडीशन में भी टेक्निक होती है कि फीमेल बांझ है तो फीमेल सरोगेट मदर को के माध्यम से जो है ये चीज़ कराया जाता है। तो सीमेन को एक जगह इंजेक्ट रख कर और दूसरे जो फीमेल अगर, अगर मेल, मेल इनफर्टाइल है तो फीमेल के अंदर जो है इस सीमेन को ट्रांजिट कर दिया जाता है, फीमेल ठीक है तो ऐसे कंडीशन में। लेकिन अगर फीमेल में प्रॉब्लम है तो ऐसे कंडीशन में दूसरे टेक्निक को अपनाया जाता है। तो मेल के अंदर स्पर्म का काउंट कम होना, मेल के अंदर स्पर्म की मात्रा कम होना, इसके लिए ये आईवीएफ टेक्निक अपनाया जाता है। दूसरा होता है ईटी। ईटी का मतलब होता है embryo transfer, embryo transfer, embryo transfer हो गया। उसका तीसरा आता है Z I F T, Z I F T जिसको बोलते हैं जाइगोट इंट्रा फैलोपियन ट्रांसफर। तो एक हो गया आईवीएफ, दूसरा हो गया ईटी, तीसरा हो गया जेड I F T, चौथा हो गया, चौथा हो गया आईयूटी, पांचवा हो गया एटी, छठा हो गया आईसीएसआई, सातवां हो गया आईयूआई। चलिए, तो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन क्या होता है कि आ, मेल से आ, सीमेन को लिया जा सकता है या किसी फीमेल में, फीमेल से अगर फीमेल में प्रॉब्लम होता है तो उनसे ओवम लेकर और एक ट्यूब के अंदर ओवम और स्पर्म को दोनों को फ्यूज कराया जाता है। मतलब ओवम भी रखा था और स्पर्म भी को फ्यूज कराकर और किसी बॉडी के अंदर ट्रांसमिट कर दिया जाता है। ब्लास्टोसिस्ट स्टेज में, ब्लास्टोसिस्ट कहेंगे क्या स्टेज होता है, तो एक ओवम स्पर्म फॉर्म मिलने से जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। जाइगोट जब आगे बढ़ता है तो क्लीवेज बनता है, क्लीवेज के बाद मोरूला और मोरूला के बाद ब्लास्टूला स्टेज आता है।
तो उसी स्टेज में एट सेल स्टेज इसको कह सकते हैं। इस सेल स्टेज में फीमेल के अंदर जो है माँ, अगर माँ में प्रॉब्लम है तो किसी सरोगेट मदर, तो कहेंगे सरोगेट मदर क्या है, वैसी माँ जो किराए के माध्यम से आपके बच्चे को नौ महीने तक रखने का काम करती है, साथ ही साथ उसकी पूरी जिम्मेवारी लेती है, तो उसको सरोगेट मदर के नाम से जाना जाता है। तो वो इस टेक्निक को पूरा कर सकती है। कब का रखा जाता है, तो रखा रखने का जो टाइमिंग होता है वो एट सेल स्टेज में इस इसको रखा जाता है, इसलिए इसको इंट्रा यूटेरिन ट्रांसफ़र के नाम से जानते हैं। ये दो तरीके से ट्रांसफ़र की ट्रांसफ़र हो सकता है। एक तो हो गया कि फीमेल का जो ट्रैक है, फीमेल का फैलोपियन ट्यूब है, तो ये अगर ये फीमेल का फैलोपियन ट्यूब इस तरह के स्ट्रक्चर में है, ये ये हो गया इस तरह का है, तो इस टेक्निक में जो है आई यू टी और जेड I F T, दो चीज़ समझिए, आई यू टी और जेड I F T, इस दोनों को समझिए। इस टेक्निक उसी में इन्वॉल्व है। तो इस टेक्निक में क्या होता है कि अगर एम्ब्रायो एम्ब्रायो स्टेज में है तो डायरेक्ट एम्ब्रायो को यहाँ पर लाके इम्प्लांट कर दिया जाता है। तो इस टेक्निक को ये, एक ये हो गया, एक होता है इंट, एक होता है जेड I F T. तो जेड I F T में क्या होता है, जाइगोट को, जो मेल फीमेल का जाइगोट बनता है, हालांकि जाइगोट में होता नहीं, ब्लास्टोसिस्ट स्टेज में होता है, जाइगोट को यहाँ पर लाके छोड़ दिया जाता है, जाइगोट फिर आगे साइकिल करके यहाँ पर अपना जो है स्थान बना लेता है, इंडोमेट्रियम में धस जाता है, तो ये जाइगोट इंट्रा फैलोपियन ट्रांसफर होता है। तो ये भी एक तरह का प्रोसेस है और ये प्रोसेस अपने से नहीं किया सकता, ये लैब का प्रोसेस होता है। इंट्रा यूटेरिन ट्रांसफर, यूटेरस के अंदर ट्रांसफर करना और जाइगोट को फैलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर करना, दो टेक्निक है जो फीमेल के अंदर संपन्न होती है, आईयूटी और जेडआईएफटी। अगर यूटे, यूटेरस में यहाँ पर आकर शिफ्ट करेंगे तो इंट्रा यूटेरिन कहलाएगा और यहाँ पर आकर शिफ्ट करेंगे तो ये फैलोपियन ट्रांसफर स्टेज कहलाएगा। तो दो स्टेज हो गया जो कि फीमेल के अंदर कारगर मानी जाती है। जी I F T, G I F T आता है, G I F T gift, G I F T इसको गिफ्ट बोलते हैं। गिफ्ट टेक्निक में तीन चीज आता है, A T, I C S I, I C S I, चौथा होता है आई यू आई। ये टेक्निक क्या होता है, <clears throat> यह यह टेक्निक खास करके मेल के लिए ही माना जा सकता है, यह मेल में होने वाला टेक्निक है। वो जो टेक्निक देखे थे वो फीमेल में था और ये मेल में हो गया। इसमें कहा जाता है, इसको बोलते हैं कि वेजिना के अंदर यहाँ पर जो है ट्रांसफ़र जो है नीडल के माध्यम से, नीडल से के माध्यम से यहाँ पर आके ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। आ, किसको, तो सीमेन को, सीमेन को इस जगह पे आके ट्रांसमिट करता है। इसको बोलते हैं, आ, इसको, इसको बोला जाता है एटी बोला जाता है, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, आर्टिफिशियल insemination. Artificial का मतलब हो गया बनाया हुआ और इंसेमिनेशन का मतलब हो गया यहाँ तक भेजना। तो इस टेक्निक का प्रयोग मेल के आ, से स्पर्म को लेकर यहाँ तक ट्रांजिट करने के लिए या उस मेल के लिए जिसका पेनिस इरेक्टाइल नहीं होता, स्टफ नहीं होता, जो यहाँ तक नहीं पहुँच सकता है, तो ऐसे में यहाँ तक पहुँचना जरूरी होता है, इसलिए इस टेक्निक का यूज किया जाता है। दूसरा होता है आईसीएसआई। दूसरा जो है तो इसको आईसीएसआई को बोलते हैं intro intro intra cytoplasmic sperm injection. तो ये हो गया स्पर्म को जो है इंजेक्ट करने के लिए इस प्रोसेस को अपना किया गया कि इस स्पर्म को डायरेक्ट जो है फर्टिलाइज, स्पर्म काउंट कम है या फर्टिलाइजिंग कैपेसिटी कम है, तो ऐसे कंडीशन में ये डायरेक्ट जो है इस ट्यूब को यहीं पर लाकर, यहीं पर लाकर छोड़ दिया जाता है, जहाँ पर जाके फ्यूज हो जाता है। तो एक टेक्निक ये भी है जो फीमेल के अंदर आईसीएसआई के लिए किया जाता है। दूसरा हो गया आईयूआई, इंट्रा यूटेरिन इंसेमिनेशन, या तो यूटेरस में आके इंसेमिनेट कर दीजिए तो वो आगे की तरफ फिर आगे मूव की तरफ मूव करता चल जाएगा। तो ये टेक्निक खास करके मेल के लिए यूज किया जाता है। मेल इनेबल होने की वजह से, मेल सक्षम नहीं है, अनेबल है, तो ऐसे कंडीशन में यह टेक्निक यूज किया जाता है, क्योंकि हो सकता है कि इसमें low sperm, low sperm fertility हो, फर्टिलिटी हो तो इसके लिए इस टेक्निक का यूज किया जाता है। इरेक्टाइल नहीं हो उसके लिए यूज किया सकता है। मेल का ओल्ड ज़्यादा एज हो जाता है उसकी वजह से जो है ये कैपेसिटी हो, तो इन सब चीज़ों के लिए ये यूज किया जाता है। और इसके बाद आता है गिफ्ट। तो गिफ्ट में बताया गया कि अगर एक फीमेल जो है अपने गर्भ के अंदर बच्चा है, उसका बच्चा कंसीव नहीं कर रहा है, आगे डेवलपमेंट में कहीं प्रॉब्लम हो रहा है, बच्चा बड़ा होते ही डेथ कर जा रहा है, हार्मोन का लेवल इनेबल हो रहा है, तो ऐसे कंडीशन में माँ उसको दूसरे फीमेल को अपने गर्भ से बच्चे को ट्रांसफर कर देती है, एक फीमेल दूसरे को कर देती है, तो ऐसे ट्रांसफर गिफ्ट के नाम से जाना जाता है। तो ये सारा टेक्निक है जो एक दूसरे को देने वाला टेक्निक है, इसलिए इसका नाम गिफ्ट के नाम से जाना जाता है। आशा करते हैं कि यह वीडियो आपको समझ में आएगा। ये आखिरी इस चैप्टर का लेक्चर था जो आपको आपके लिए इम्पोर्टेंट होगा ट्वेल्थ क्लास के लिए। इसी तरह के आगे आप वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि आगे आने वाले वीडियो आप तक पहुंचता रहे। ये चैनल केवल ट्वेल्थ के लिए नहीं बल्कि ग्रेजुएशन के लिए, graduation botany honours, zoology honours दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है, जहां पर आपको पूरी वीडियो दी जाती है। और साथ ही साथ आपको कोई कोई वीडियो चाहिए तो आप इस चैनल के माध्यम से कमेंट करें, ताकि उस वीडियो तक हम जो है आपको पहुंचाएं और उस वहां तक जो है हो सके तो उस टॉपिक पे हम डिस्कशन करने का काम करें। Thank you for.